Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको इस वीडियो के थंबनेल से क्लियर हो रहा होगा कि आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपने यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर्स को कैसे हाइड कर सकते हैं, कैसे उन्हें छुपा सकते हैं। तो आज की ये वीडियो स्पेशली उन यूट्यूबर्स के लिए हैं जिन्होंने हाल ही में अपना चैनल क्रिएट किया है, मतलब जो न्यू यूट्यूबर हैं जिन्होंने अभी अभी अपना चैनल शुरू किया है, उनके सब्सक्राइबर और व्यूज़ भी कम ही आते हैं अभी चैनल के ऊपर, उनके लिए आज की ये वीडियो है। क्योंकि सब्सक्राइबर हाइड करने से आपको बहुत बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब भी कोई आपकी वीडियो वायरल होती है तो उससे जो भी ऑडियंस आपके चैनल के ऊपर विजिट करती है, तो अगर आपके सब्सक्राइबर्स हाइड होंगे तो और आपका कंटेंट जो है वो अच्छा होगा तो वो डेफिनेटली आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा, आपकी वीडियोस को वॉच करेगा। तो इससे आपकी इंगेजमेंट बढ़ेगी, आपके व्यूज़ बढ़ेंगे, आपके सब्सक्राइबर भी इंक्रीज़ होंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, छोटी सी है पर फिर भी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे हमें सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र के अंदर जाना है। तो मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको क्रोम ब्राउज़र के अंदर यहाँ पे आपको टाइप करना है www.youtube.com। उसके बाद आपको एंटर कर देना है, गो लिखा आता है जो नीचे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में जो ये एरो दिख रहा है, आपको थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ स्क्रॉल डाउन करके इसे डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये डेस्कटॉप की तरह खुल गया, जैसे हमारा डेस्कटॉप में खुलता है वैसे ही मोबाइल में खुल गया है। और आपको अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने इसमें एक डमी चैनल से लॉगिन किया हुआ है। अब मैं आपको इसे थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। तो आपको यहाँ पे राइट साइड में आ जाना है, देख सकते हैं आप जूम करके मैंने दिखाया है। राइट साइड में आपको अपने चैनल के आइकन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे मिलेगा यूट्यूब स्टूडियो का एक ऑप्शन। तो आपको इसके ऊपर टैप करके रखना है और इसे दूसरे टैब के अंदर खोलना है। अगर आप सेम टैब में खोलेंगे तो आपकी यूट्यूब की वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है वो खुल जाती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो इसको आपको ओपन इन न्यू टैब पे क्लिक करना है। तो ये हमारा बैकग्राउंड में खुल गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं इस तरीके से ये खुल गया है। और अगर इस तरीके से नहीं खुलता तो यहाँ पे लिखा आएगा continue to Y T studio app या फिर कंटिन्यू टू ब्राउज़र। तो आपको ब्राउज़र वाला सिलेक्ट कर लेना है। तो इसी तरीके से स्क्रीन आ जाती है उसमें भी आपको, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे नीचे लेफ्ट साइड में आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, ये वाला नीचे ही है ये, इसके ऊपर आपको टैप करना है।
ठीक है, तो इस तरीके से आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं इसके अंदर, आप देख सकते हैं। जूम करके दिखा रहा हूँ मैं आपको साथ साथ में। तो यहाँ पे आपको general, channel, upload defaults, permissions, communities और ये एग्रीमेंट्स का ऑप्शन है। तो आपको सेकंड जो नंबर है चैनल का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ आपको देख सकते हैं आपके सामने basic info, advance setting, feature eligibility का ऑप्शन आता है। तो आपको यहाँ पे सेकंड वाला जो ऑप्शन है एडवांस सेटिंग का, इसको आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं मेरे 21 Subscribers हैं जो ऊपर आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है सब्सक्राइबर काउंट का, जिसमें लिखा हुआ है, जो बॉक्स लगा हुआ है वो अनटिक है अभी, display the number of people subscribe to my channel, मतलब जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है अगर मैं उसे दिखाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से उन्हें ऑन कर सकता हूँ। अगर मैं इसे ऑन कर दूँगा तो मेरे जो वो 21 Subscribers हैं वो आपको दिखाई देने लग जाएंगे। अभी वो किसी को दिखाई नहीं देते क्योंकि मैंने उन्हें हाइड कर रखा था। ये मुझे दिखाई दे रहे हैं इसमें क्योंकि ये मैंने ओपन किया हुआ मेरा चैनल है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इसे इस पर क्लिक कर दिया तो ये डिस्प्ले हो जाएगा और मैं उसे डिस्प्ले नहीं करना चाहता, मैं दिखाना नहीं चाहता। तो आपको क्या करना है, इस बॉक्स को अनटिक कर देना है आपको और सिंपल आपको यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे ये सेव का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। तो आपको उस सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, इसे अनटिक करके, ठीक है, और फिर इसे क्लोज कर देना है। तो आपके जो Subscribers हैं यूट्यूब चैनल के वो हाइड हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने यूट्यूब चैनल के Subscribers को हाइड कर सकते हैं, उन्हें छुपा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप कैसे अपने मोबाइल फ़ोन से अपने यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर को हाइड कर सकते हैं। फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.